व्यूअर्स, ये सिर्फ और सिर्फ साढ़े पच्चीस करोड़ रुपए का घर है जिसके पूल या basement के अंदर मैं मौजूद था और इस तरह का आर्किटेक्चर ना आज से पहले शायद आपने ना देखा हो। और लाहौर हमेशा इंप्रेस करता है अपनी आर्किटेक्चरल लैंग्वेजेस के हिसाब से। आप देख सकते हैं इसकी लेविश basement और आए इस घर का फुल हाउस टूर एक्सप्लेन करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, MSJ रियल एस्टेट के साथ व्यूअर्स मेरा नाम दानियाल है और इस टाइम पे मौजूद हैं एक रोल्स रॉयस एडिशन खूबसूरत और लग्जरियस एक बड़े स्केल मैग्नीट्यूड के ऊपर एक कनाल के ऊपर बने हुए इस लग्जरियस घर के ऊपर। व्यूअर्स, इसके अंदर ना basement भी मौजूद है और उसके अंदर मौजूद है ड्राइंग एक्सपीरियंस, प्लेइंग एरिया और फुल फ्लेज स्विमिंग पूल का एक्सपीरियंस। इस घर की डिमांड सिर्फ और सिर्फ साढ़े पच्चीस करोड़ रुपया है और ये बना हुआ है DHA लाहौर की एक प्राइम लोकेशन के ऊपर। आपके पास सिक्स मास्टर बेडरूम्स हैं, लग्जरियसली फर्निश्ड है और जिस मैग्नीट्यूड और जिस फिनेस के ऊपर काम किया गया है तो वन इन अ काइंड एक लग्जरियस एक्सपीरियंस है। सबसे पहले लोकेशन अगर एक्सप्लेन करूं तो बिल्कुल साथ आपके पास DHA राया क्लब है, उसके साथ कमर्शियल एक्टिविटीज़, मसाजेस और पार्किंग फैसिलिटीज़ आपको बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस के ऊपर मिलती हैं। उसके साथ ये एलिवेशन चेक करें इस घर की, क्या खूबसूरत मॉडर्न लाइंस के ऊपर काम किया गया है और रोल्स रॉयस एडिशन और रोल्स रॉयस सीलिंग इफेक्ट और उसके साथ एल्यूमिनियम प्रोफाइल लाइटिंग का काम किया गया है इसकी कंप्लीट एलिवेशन के ऊपर। व्यूअर्स, बहुत नेक्स्ट लेवल एलिवेशन है, यानी पूरी स्ट्रीट के अंदर एक डिस्टिंक्टिव लुक है और उसके साथ जो आपके पास एलईडी स्ट्रिप लाइटिंग का काम है तो बहुत ही नेक्स्ट लेवल नेक्स्ट जेन इसके ऊपर काम किया गया है। आपके पास पोर्च कैपेसिटी है जिसमें आप आराम सुकून से तीन से चार बड़ी सेडान्स अकोमोडेट कर सकते हैं और उसके साथ प्लांटेशन का इतना काम किया गया है एक्सटीरियर और इंटीरियर के ऊपर कि हर जगह आपको प्लांटेशन नज़र आती है। उसके साथ ये इसकी मेन वाइड एंट्रेंस है जहां से अभी थोड़ी देर के अंदर मैं आपको अंदर लेके जाऊंगा और चल के देखते हैं कि इसके अंदर जो basement है, जो फर्स्ट फ्लोर है और जो ग्राउंड फ्लोर है और जो कि फुली फर्निश्ड है वो किस नेक्स्ट लेवल के ऊपर बनाया गया है।
व्यूअर्स एंटर होते हैं इस ड्रीम लग्जरियस एक कनाल के घर के अंदर और सबसे पहले ना इसकी वाइड एंट्रेंस चेक करें कि रस्टेड प्रोटेक्टेड रस्टेड गेट है जो कि डोर है इस घर का और इससे आपको एंट्री मिलती है इस घर के अंदर। थोड़ा सा आपको मैं ना दिखाना चाहूंगा इसकी डिटेल्स, क्योंकि ये जो है ये प्रोटेक्टेड रस्ट है जो यहाँ पर लगाया गया है और कंप्लीट मेटल शीट्स के अंदर इसको प्रोटेक्ट कर कर यहाँ पर लगाया गया है और इसकी क्या हाइट है, क्या विड्थ है। और यहाँ से आप इस मैग्नानिमस हाउस के अंदर एंटर होते हैं जो कि लग्जरी एट इट्स फाइनेस्ट है और एक ड्रीम केपेबल हाउस है। यानी आपने ना अपने ख्वाबों के अंदर भी ऐसा घर नहीं देखा होगा जो आज आपको मैं सिर्फ एक कनाल के अंदर दिखाने वाला हूं। सबसे पहले भाई एंट्री से ही स्टार्ट कर लेते हैं। एट टाइलां का साइज चेक करो, मतलब कितनी वड्डियां टाइलां ने, तकरीबन मैं अगर छः फुट का हूं तो पाँच फुट की तो भाई ये टाइल है, इतनी बड़ी टाइल यहाँ पर लगाई गई है और ये कंप्लीट हाउस तक जा रही है। उसके साथ ये चेक करें भाई जो समा है यहाँ पर आपके पास, चूंकि इस घर के अंदर basement है, फर्स्ट फ्लोर है, तो आपको मिलता है एक डबल हाइटेड लॉबी सेटअप जिसके अंदर व्यूएबल आपके पास ओटीएस स्पेस भी है जहां पर प्लांटर्स प्लेस्ड हैं और ट्रेंड सेटर्स का शैंडलियर है और उसके साथ ये कंप्लीट लॉबी स्पेस है जो आपको एंटरटेन करती है, जिसके राइट साइड से स्टेप्स ऊपर जा रहे हैं, ट्रांसपेरेंट रेलिंग है और इसके साथ बड़ी मजे की एक स्पेस आपको दिखाऊं ना तो ए जड़ियां पौड़ियां थले जा रही हैं ना, उसके साथ एक sitting space भी बनाई गई है ये, और वुडन स्टेप्स हैं और यहां पर आपके पास अगेन बड़ा जबरदस्त टाइल वर्क है और इस साइड पे आपको मिलता है इसका पाउडर एरिया। इधर भी अंदर लाइव प्लांटर्स हैं, ये आप चेयर का डेकोर चेक कर सकते हैं, जो फर्नीचर है ना वो टॉप क्वालिटी टॉप नॉच है और यहाँ खड़े होके आपको इसका ग्रैंड्योर फैक्टर जो है ना वो नजर आता है कि भाई एक्चुअली में इधर हो क्या रहा है। अब बेसिकली जो basement वाले घर होते हैं ना, उसके अंदर आपके पास ड्राइंग एरियाज नहीं होते, वो सारे basement के अंदर शिफ्ट हो चुके हैं। ये नया कॉन्सेप्ट है आर्किटेक्चर का। अब इस साइड पे एंट्री पे ही आपको मिलता है एक study area, roof to ceiling curtains हैं बड़े ज़बरदस्त शीट्स के अंदर, आपके पास व्यूएबल अंदर गार्डन सेटअप है और ये आपका अपना स्टडी सेटअप है या स्टडी कमोड है, जहां पर बैठ के इस लाइमस्टोन इंस्पायर्ड वॉल से आप अपने थॉट्स को यहाँ पर थॉट प्रोवोकिंग आइडियाज़ के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई बुक लिख सकते हैं, ऑफिस स्पेस को यूज़ कर सकते हैं। और उसके साथ इस शैंडलियर की भी तारीफ बड़ी ज़रूरी है, क्योंकि वुडन थीम के साथ आपके पास ये बड़ा मज़े का एक यहाँ पर शैंडलियर भी प्लेस्ड है, जो कि इस complete vibe of the house को मेंटेन कर रहा है। अब आपने कभी सोचा कि इतना निक्का कमरा तो एडा वड्डा दरवाज़ा, वो भी ग्लास के साथ, ये सिंगल ग्लास कट है और उसके साथ जो बॉर्डर्स हैं वो वुडन के हैं, तो ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। उसके साथ आप ये पैनल्स को लिट अप देख रहे हैं यहाँ पर, ये सारा का सारा ऑटोमेटेड हाउस है, ये इसके पैनल्स हैं, सारी लाइट्स जो हैं वो टच कंट्रोल्ड हैं, आईपैड कंट्रोल्ड हैं। और इधर से व्यूअर्स ऑब्वियसली ऊपर जाने का रास्ता है, basement में जाने का रास्ता है और उसी के साथ भाई आपको मिलता है डेडिकेटेड फॉर्मल इनफॉर्मल एक dining setup which is connected to the kitchen. Handmade wallpapers, आपके पास मार्बल काउंटर टॉप के साथ ये टेबल मौजूद है जिसमें आपके पास तकरीबन दस चेयर्स हैं मेरे ख्याल में, तीन और तीन छः और दो आठ चेयर्स वाला भाई। और उसके साथ again chandeliers is next next level, आपके पास शीशा वीशा बड़ा ज़बरदस्त है, इधर भी वॉलपेपर का इस्तेमाल किया गया है और उसके साथ कंसोल्स प्लस टाइल वर्क और रूफ टू सीलिंग कर्टन्स भी मौजूद हैं। लाइव प्लांटर आपको इसके अंदर भी मिलता है जिसका साइज चेक करो कितना बड़ा है। उसके साथ आपके पास बड़े ज़बरदस्त यहाँ पर ब्रास हैंडल्स हैं और अगेन मेरी हाइट छः फीट है और इस दरवाजे का अपना साइज और स्केल चेक कर सकते हैं कि कितना ज़्यादा बड़ा है। तो ये सारा कुछ हो रहा है इसी घर के अंदर जिसकी डिमांड सिर्फ और सिर्फ साढ़े पच्चीस करोड़ रुपया है भाई। उसके साथ शाइनी टाइल्स हैं। एक और चीज़ आपको दिखाता हूँ बड़ी ज़बरदस्त, यहाँ पर अगर आप आते हैं ना, देखें ये कार्व्ड इन लाइट्स हैं, यानी ये बत्ती है जो कि टाइल के अंदर इन्फ्यूज़ है और ये सारी इस तरह रेलिंग के साथ अक्रॉस आपको देखने को मिलती हैं। अभी यहाँ से एक ट्रांसपेरेंट लुक स्टार्ट होती है ग्राउंड फ्लोर की, जहाँ से एक्चुअली आपका घर स्टार्ट होता है, जहाँ पे आपका टीवी लाउंज है, दो कमरे हैं इस मीडिया वॉल के पीछे और उसके साथ ओपन अमेरिकन स्पेस किचन है। ये बहुत मॉडर्नाइज्ड लुक है। आपके पास टाइल वर्क चेक करें कितना नेक्स्ट लेवल और लग्जरियस है। उसके साथ आपके पास कैमरा कंट्रोल्स हैं, एलसीडी है, आपके पास काउचेज हैं, फाइव बेड, आपके पास एल शेप एक स्टफ है और उसके साथ सेंटर टेबल और उसके साथ आपके पास सोफा चेयर्स भी मौजूद हैं। इस घर में बड़ी ज़बरदस्त चीज़ एक आपको बताऊं कि क्यों हमने इसको रोल्स रॉयस हाउस बोला है, क्योंकि आपके पास यहाँ पर रोल्स रॉयस इंस्पायर्ड सीलिंग्स मिलती हैं हर जगह पे। Basement में भी आपको मिलेंगी, ये जो टीवी लाउंज है इसमें भी आपको देखने को मिलेंगी और उसके साथ जो इसका स्विमिंग पूल एरिया है उसमें भी आपको इसी तरह की इंस्पायर्ड जो है वो सीलिंग इफेक्ट्स मिलेंगे। इसके साथ व्यूएबल आपके पास लॉबी स्पेस है, chandeliers are next level by trend setters. और उसके साथ एक बड़ी खास चीज़ आपको दिखाता हूँ, ये जो टाइल वर्क है ये बड़ा मिनिमलिस्टिक है, कंसोल्स हैं, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जहां से आप सब कुछ कंट्रोल कर सकते हैं और बड़ी मज़े की एक कूजी इन्वायरमेंट में बैठ के आप इस घर के एम्बियंस को जो है ना वो फील कर सकते हैं कि किस कदर नेक्स्ट लेवल मिनिमलिस्टिक और at the same time luxurious top notch level पर काम किया गया है।
ਇਹਦੇ ही बिल्कुल सामने ना आपको मिलता है ओपन स्पेस किचन। भाई ये ओपन अमेरिकन स्पेस किचन है, sliding door with brass handles यहाँ पर यूज़ किए गए हैं बड़े स्केल पर। और उसके साथ बिल्कुल इन द मिडल एक आइलैंड जो कि बड़ी ज़रूरत है घर की, उसके अंदर बड़े मज़े मज़े के ग्लासेस पड़े हुए हैं। आपके पास जो आइलैंड के अंदर ही फॉर द फर्स्ट टाइम आपको मिलता है ये किचन एक्सेसरी सेटअप, यानी यहाँ पर आपका पांडे शांडे तोड़ने वाला सेटअप है। पियानो सेट लगा हुआ है, आपके पास शॉवर सेट है, आपके पास वेजीज का सेटअप है, वेजीज काटने का सेटअप है और बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम है। इसमें टेम्परेचर गॉज भी मौजूद है। इस साइड पे आपके पास जनरल टेक का रोटियाँ बनाने वाला सेटअप, आपके पास बहुत ज़बरदस्त टेक्सचर के अंदर यहाँ पर सारी की सारी वार्डरोब्स हैं। उसके साथ यहाँ पर मार्बल काउंटर टॉप, नीचे की तरफ आपके पास दराज शराज सारे हैं। और अगर इस साइड पे आते हैं तो यही आपका फॉर्मल डाइनिंग सेटअप भी है, ये जो आइलैंड है और इसके ऊपर जो शैंडलियर है। इस साइड पे भी आपके पास अगर आप आके थोड़ा सा देख सकें तो आपके पास ना यहाँ पर भाई डिश वॉशर भी मौजूद है, कंसील्ड विद इन द आइलैंड। अब इसका मतलब ये है कि इसी के नीचे इसका ड्रेन सेटअप भी मौजूद है, तो कितना सेटअप इसका अच्छा रखा गया है। आपके पास ओवन्स हैं, आपके पास यहाँ पर ये चेक कर सकते हैं कितना ज़बरदस्त रैक्स हैं। आप स्टेनलेस स्टील में भूल जाओ, ए नेक्स्ट सेटअप है। इस साइड पे भी अगर आपको मैं दिखाऊं, रैक्स का सेटअप चेक करें कितना मज़ेदार है। और उसके साथ आपके पास ਹੁਣ ए किस तरह खुलना है, इस साइड से खुलना है, ये चेक करें मुख्तलिफ दराज। अब ये भी एक नेक्स्ट लेवल सेटअप है, अगर मैं आपको दिखा सकूं। औरतों का ना ड्रीम सब्जेक्ट है भाई ये कि सब कुछ ऑर्गेनाइज्ड हो, और जिन लोगों को ओसीडी है उनके हिसाब से ना ये बड़ा ज़बरदस्त सारा कुछ सेटअप है। उसके साथ आर्ट वर्क है, एयर कंडीशन है, बड़ा ज़बरदस्त सेटअप हो गया। और इसके साथ एक ग्रीजी किचन भी आपको देखने को मिलता है, जिसका हल्का सा आपको व्यू करवाता हूँ आपके सर्वेंट्स के लिए। ये बड़ा ज़बरदस्त सेटअप यहाँ पर मौजूद है। आगे आयो वही स्टूल्स भी हैं आपके पास, बार स्टूल्स। टीवी लाउंज में एक दफ़ा हम फिर आ चुके हैं। अब यहाँ पर भी जो छोटी छोटी चीज़ें पड़ी हुई हैं वो बड़ी ज़बरदस्त हैं। अब इनकी हम ऑब्वियसली बात नहीं कर सकते क्योंकि काफ़ी कुछ है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी रैक्स हैं, कंसोल्स हैं, वॉल वर्क कितना अच्छा है जिसको ब्लैक गुटका ब्रिक्स के अंदर किया गया है। और उसके साथ ये जो फायर प्लेस है ये भी लाइव फायर प्लेस है, यानी इसके अंदर आग की प्रॉपर एनिमेशन आपको फील होती है और उसकी हीट भी फील होती है। तो ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें हैं। दो बेडरूम्स हैं। सबसे पहले मास्टर बेडरूम आपको दिखाता हूँ। हाइटेड दस फुट का दरवाज़ा, सॉलिड इंस्ट्रूमेंट पैनल जो कि स्मार्ट है, सारी लाइट्स आप कंट्रोल कर सकते हैं, इवन पक्खे भी चला सकते हैं। और ये है भाई इसका नीचे वाले फ्लोर का एक मास्टर बेडरूम। अभी एक फर्स्ट फ्लोर पे आपको मास्टर बेडरूम मैंने दिखाना है जिसमें आपने हैरान हो जाना है, लेकिन सबसे पहले इसकी बात करते हैं। बहुत अच्छा स्टीको आपको मिलता है एज वॉल वर्क। आपके पास विदाउट ग्लेयर लाइट्स हैं जो कि बड़ी अच्छी पड़ रही हैं। यहाँ पे मीडिया वॉल है जिसमें सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। आपके पास एक यहाँ पर सोफा चेयर है, रूफ टू सीलिंग कर्टन है यहाँ पर बड़ा ज़बरदस्त। और ब्लैक, जो लोग भाई ब्लैक के शौकीन है ना उनके लिए ये ड्रीम ऑब्जेक्ट है, यानी बहुत क्लास की फीचर्ड वॉल, उसके अंदर आर्ट वर्क इन्फ्यूज्ड और उसके साथ ये ब्लैक बेड विद आ इनू की कहते हैं ऑटोमन, हाँ जी। उसके साथ विंडो व्यू के साथ आपके पास इस साइड पे इस कमरे में थोड़ा सा बैठने का भी सेटअप है, यानी कोई मेहमान आपके पास आ जाता है तो तुसी परेशान नहीं होना, इत्थे आके बंदा बैठ जाएगा। उसके साथ आपके पास अगेन प्लांटर्स हैं, जो इसका वार्डरोब सेटअप है वो यहाँ पर जो सेपरेशन है क्रिएट की गई इस कंसोल से, वहीं पे आपको ये सारा का सारा मास्टर वॉल्यूम के अंदर मिलता है इसका वार्डरोब सेटअप। भाई इसकी क्या क्लास है, ये चेक करें। हैंडल्स आर कस्टमाइजेबल, आपके पास बहुत अच्छे लाइटिंग है, उसके साथ आपके पास मेकअप का सेटअप है जो सारा ये ड्रेसिंग आपको मिलता है, यानी बादशाहों वाली रोल्स रॉयस वाली सेटिंग है, और उसके साथ आपको मिलता है भाई ये सारा सेटअप। तो ये फुल ऑन एक roof to ceiling huge setup है जो कि वार्डरोब सेटअप है। अगला पासा जड़ा है वो इसका वॉशरूम है। टाइल वर्क बड़ा एक्सक्विजिट है, इधर भी आपके पास मैट लुक्स में रखा गया है, आपके पास ग्रोही है, वॉल हंग कमोड है, जो वैनिटी है वो फ्लोटिंग इफेक्ट के अंदर दिया गया है, यानी कोई मिरर नहीं यहाँ पर दिया गया वैनिटी के साथ, बल्कि एक साइड मिरर यहाँ पर दिया गया है, जो कि बड़ी अच्छी अप्रोच है। इत्थे हाथ धोवो, इत्थे अपने आप को वेखो तो निकलो। उसके साथ स्टेप अप में आपको मिलता है भाई इस वॉशरूम के अंदर जकूजी आपको देखने को मिलता है, जो कि एक स्पेसशिप स्टाइल है। उसके साथ आर्ट वर्क भी आपके साथ है, और ये जो ग्रीनरी का इफेक्ट है ना, ये भी आपको जकूजी के साथ मिलता है। अगेन बड़ा एक्सक्लूसिव टाइल वर्क, और यहाँ पर ओए मैं तिलकन लगा सी, एक स्टेप उत्ते का जाके यहाँ पर आपको मिलता है इसका शॉवर सेटअप, जिसमें टिंटेड ग्लास है और कंसील्ड सारी सैनिटरी है ग्रोही की। तो फिटिंग्स में लाजवाब, सेटिंग में लाजवाब, एक एक चीज़ को प्रॉपरली डिज़ाइन कर कर यहाँ पर पेश किया गया है। ऐसे नहीं है कि भाई कमरा बना के सोचा है कि क्या हो रहा है। सेकंड बेडरूम ये है, सोफ़ा सीट, बेहतरीन किस्म का सेटअप। अब ये बेड वॉल आपको देखने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो आपके पास जी होम्स का यहाँ पर बेड मौजूद है, उसके साथ आपके पास बड़ा ज़बरदस्त यहाँ पर आर्किटेक्चरल एलिमेंट्स हैं, जिसके साथ इसको फीचर्ड वॉल को बनाया गया है with black handmade wallpapers, art work और ओवरऑल सेटअप आपके पास है। इधर की तरफ आप आते हैं तो मीडिया वॉल है व्यूअर्स, रग प्लेस्ड है, वुडन सारा का सारा आपके पास फ्लोरिंग है, और उसके साथ ये वॉशरूम भी आपको दिखाता हूँ। फिर चलते हैं इसकी basement के अंदर। ये सेटअप देख लें, वैनिटी है, वैनिटी मिरर है, वार्डरोब अंदर ही दी गई है, और उसके साथ कमोड प्लस आपके पास ये शॉवर सेटअप भी यहाँ पर दिया गया है, जिसमें बड़ा ज़बरदस्त टाइल वर्क मौजूद है। अभी भाई जल्दी से चलते हैं इस घर के ना स्विमिंग पूल वाले एरिया में, यानी basement के अंदर, और मैं जाके आपको इसकी लेविश और next level Rolls Royce basement दिखाता हूँ, जो कि आपको पाकिस्तान के अंदर ना इस तरह की basement नहीं नज़र आएगी। तो जल्दी से बढ़ते हैं, ये सब कुछ अगर आपने देख लिया है basement के अंदर, और आए चल के देखते हैं कि रोल्स रॉयस घर की जो basement है वो किस तरह से बनी होती है। व्यूअर्स अब एंटर होते हैं ना इसकी लेविश basement के अंदर, क्योंकि सबसे पहले यहाँ पर भी sitting space है, एक आपके पास पाउडर एरिया है, और ये वो ट्रिपल हाइट थी जहाँ से बेसिकली हम एंटर हुए हैं। सबसे पहले आपको इसका ना थोड़ा लेआउट एक्सप्लेन कर देता हूँ कि भाई ये एक्चुअली basement के अंदर हो क्या रहा है। मैंने आपको बताया था कि basement में आजकल ड्राइंग रूम्स होते हैं, उसी के साथ प्ले एरिया होता है, उसी के साथ गेस्ट रूम होता है, तो ये सब कुछ यहाँ पर आपको मिलेगा। यानी थोड़े कोई मेहमान आए उनको आपने सीधा basement में ले आना है, ना वो इंटरप्ट करेंगे आपकी फैमिली के साथ, ना कोई प्राइवेसी का इशू होगा, तो यहाँ पर वो बैठ सकते हैं। इसको कहते हैं मॉडर्न लिविंग। इसी के साथ प्ले एरिया है, इसी के साथ बार सेटअप है, और इसी के साथ आपको मिलता है इनका गेस्ट रूम एरिया भी। अब ये इतने लेविश और लग्जरियस जो घर होते हैं ना, इसी के अंदर आपको मिलता है आपका स्विमिंग पूल का भी सेटअप, यानी एक फार्म हाउस भी अटैच होता है इसी के साथ। तो भाई ये है इसका ट्रांसपेरेंट वाइब्स के अंदर बना हुआ स्विमिंग पूल का एरिया। ये इसमें स्लाइडिंग डोर रखा गया है, ओपन टू एयर रखा गया है और सेग्रीगेटेड है, यानी यहाँ पर कोई शोर नहीं आएगा अगर आप ड्राइंग एरिया के अंदर बैठते हैं तो सेपरेट है सारी की सारी एक्टिविटीज से। यहाँ पर सारा आउटसाइड टाइल वर्क है, sitting space है आपके पास। और बड़ी ख़ास चीज़ अगर आपको दिखाऊँ ना तो इधर से प्रॉपर व्यू मिलता है आपको आपके सारे के सारे ड्राइंग सेटअप का और प्ले एरिया का। पीछे लाइटिंग वर्क चेक करें कितना मज़े का है। बीन सेटअप में आपके पास आउटसाइड फर्नीचर है, प्लांटर्स हैं आपके पास, आपके पास यहाँ पर इसका शॉवर एरिया बना हुआ है और उसके साथ भाई ये सारा ओपन टू स्काई है, ओटीएस एरिया है और उसके साथ ही ये है इसका फुल फ्लेज एक बड़े लेवल पर बना हुआ स्विमिंग पूल। क्या ज़बरदस्त डेप्थ है, क्या विड्थ है, एलईडी स्ट्रिप लाइटिंग है, अलोका बॉन्ड यहाँ पर यूज़ किया गया है और उसके साथ जो टाइल वर्क है वो भी वाटर रिपेलेंट है। उसके साथ इतने बड़े स्केल पे आपने कभी भी एक कनाल के अंदर इतना बड़ा स्विमिंग पूल नहीं देखा होगा, तो ये बड़ी खास चीज़ है यहाँ पर। उसके साथ आपको ये बड़ा ज़बरदस्त लुक मिलती है, ओटीएस एरिया मिलता है। तो ये सारा दिखाना मैंने कहा आपको एक दफ़ा दिखा दूँ और इसके अंदर आपको इसका सारा सेटअप मिल जाएगा। ਇੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। उसके साथ ये एरिया मैंने आपको थोड़ा सा स्नीक पीक दे दिया था, लेकिन डिटेल में आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले जो फर्नीचर की क्वालिटी है ना वो बड़ी नेक्स्ट लेवल है, यानी आपके पास अगेन रोल्स रॉयस वाला सीलिंग इफेक्ट है जिसकी वजह से हमने इसको रोल्स रॉयस हाउस का नाम दिया है। एलईडी स्ट्रिप या एल्यूमिनियम लाइटिंग वर्क है, आपके पास प्रोजेक्टर यहाँ पर प्लेस्ड है जिसमें सामने वाली वॉल पर आप देख सकते हैं कुछ भी सिनेमा एक्सपीरियंस। आपके पास रूफ टू सीलिंग कर्टन्स हैं और सेम ये जो रोल्स रॉयस सीलिंग इफेक्ट है ये आपको स्विमिंग पूल के ऊपर भी देखने को मिल जाता है। ये आपकी जो वॉल है टेम्पर्ड ग्लास जिसके अंदर आपके पास टिंटेड विंडो मिलती है, यहाँ पर इस प्रोजेक्टर की प्रोजेक्शन होगी। उसके साथ बड़ी ज़बरदस्त अगर फर्नीचर क्वालिटी आपको दिखाऊं तो ये सोफ़ा चेक करें, ये मसाज चेयर से दस गुना बेहतर है, सुकून से बैठने की जगह है और आरामदेह माहौल आपको देखने को मिल जाता है भाई। उसके साथ ये जो स्पेस आप देख रहे हैं ये है इस घर का प्ले एरिया, यानी बहुत बड़े साइज का पूल टेबल आपको मिलता है जिसमें again chandelier by trend setters है और आप खेल सकते हैं इधर eight ball eight ball pool, eight ball pool नहीं। उसके साथ कुशनड वॉल्स हैं, बड़ी अच्छी फीचर्ड वॉल्स हैं आपके पास। यहाँ पर प्लांटर्स प्लेस्ड हैं और अगर दूसरी साइड पे मैं आपको दिखाऊं तो ये बड़ा ज़बरदस्त आर्ट वर्क भी यहाँ पर मौजूद था जो शायद मैंने मिस आउट कर दिया था। लाइटिंग बड़ी ज़बरदस्त, बार सेटअप इसके साथ आपको मिलता है। आपके पास थोड़ा बहुत खेलने का सेटअप है, ये चेक करने ज़रा शॉर्ट। ओहो हो हो हो, इतने ज़बरदस्त किस्म के माहौल में ना बंदा और कुछ देखता ही नहीं है, बंदा कहता है कि मैं इजी फील करूं।
ये इसका बार सेटअप है, किचन स्पेस यू शेप में आपके पास रैक्स हैं, ग्रेनाइट काउंटर टॉप है, बार स्टूल्स पड़े हुए हैं, कुछ यहाँ पर आपके पास कटलरी है और उसके साथ मजीद रैक्स हैं जिसमें एक बड़ा ज़बरदस्त लैंप भी यहाँ पर प्लेस्ड है। और ओवरऑल ये आपके पास एक गेमिंग सेटअप है, एक आपके पास यहाँ पर प्लेइंग सेटअप है, स्विमिंग पूल है, एक फार्म हाउस टाइप basement मौजूद है इस घर की, जिसमें ये जो ड्राइंग सेटअप है ये भी यहाँ पर मौजूद है। अब यहाँ पर एक गेस्ट रूम भी दिया गया है, अगर आपके पास कोई मेहमान आता है ड्राइंग सेटअप के बाद वो सोना चाहता है, रहना चाहता है आपके पास, तो आप उसको ये कमरा डेडिकेटेडली दे सकते हैं। अब ये चेयर्स का स्टाइल चेक करें सबसे पहले तो कितनी कमाल की ये चेयर्स हैं, आय हाय हाय, बहुत अच्छा कंफर्ट लेवल। इसके साथ कंसोल रैक्स भी आपको मिलता है, मिरर के साथ ऑनेक्स स्टोन मिलता है, रैक्स मिलते हैं मजीद। और ये वाहिद मीडिया वॉल है जिसका फेस जो है ना वो रखा गया है इस बड़ी ये जो वॉल है आपके पास जिसमें शीशा लगा हुआ है उसकी तरफ, और इसके पीछे एक बड़ा ज़बरदस्त ग्लोइंग मून सेटअप भी मौजूद है जो कि A B craft dot P K से आप ख़रीद सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त, बहुत इंट्रिकेट डिटेल और बहुत बड़े स्केल के ऊपर यहाँ पर लगाया गया है। थोड़ा सा मैं आपको इसको क्लियरली बताना चाहूँगा, इसको अगर मैं ऊपर कर देता हूँ, ये चेक करें, वाह, अब आपको इसकी खूबसूरती नज़र आ रही होगी। तो आपके जो बेड है उससे इसका व्यू मिलता है। तो बेड भी देख लेते हैं थोड़ा सा। ये इधर बेड रखा गया है प्रॉपरली डिज़ाइनर वॉल्स के साथ, फीचर्ड वॉल्स के साथ और बड़ी अच्छी कुशनिंग और बेडिंग के साथ। इस साइड पे व्यूअर्स आते हैं तो आपके पास स्टडी सेटअप है या ड्रेसिंग सेटअप है आपके घर का, ठीक है। उसके साथ आपको इसका वॉशरूम मिलता है जो कि क्रीम या बेज कलर के अंदर है। कंप्लीट वैनिटी सेटअप आपके पास यहाँ पर टिंटेड ग्लास शॉवर सेटअप और उसके साथ यहाँ पर वॉल हंग कमोड भी देखने को मिलता है। तो भाई ये basement का सारा टूर था। अभी जल्दी से बढ़ते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर पे, जिसमें आपको रोल्स रॉयस थीम्ड आपको एक दिखाना है मुझे मास्टर बेडरूम, और जाके देखते हैं कि वो किस कदर क्लास है। व्यूअर्स एंटर होते हैं अब इस घर के फर्स्ट फ्लोर के ऊपर। सबसे पहले एक ह्यूज ह्यूमंगस शैंडलियर आपको वेलकम कर रहा था जो ग्रैंड लॉबी से, वो अब आपके करीब आ चुका है। और यहाँ पर कंप्लीट टाइल वर्क और एल्यूमिनियम प्रोफाइल लाइटिंग की गई है उसके साथ। बहुत ज़बरदस्त टाइल वर्क है। ये बीच में एक सेंटर टीवी लाउंज भी आपको देखने को मिलता है और एक इंस्ट्रूमेंट ऑटोमेटेड पैनल यहाँ पर भी मौजूद है। इसके साथ ओटीएस एरिया है, तो बड़ा ज़बरदस्त व्यू आपको शाम के टाइम का मिलता है। और अब आ जाते हैं इसके मेन फीचर के ऊपर, जो इस फर्स्ट फ्लोर का और इस घर का मेन फीचर है, जो कि ये मास्टर बेडरूम है। सबसे पहले ये चेक करें, ओए होए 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 व्यूअर्स, मेरा नहीं ख्याल कि आपने ऐसा कमरा कभी देखा होगा। लग्जरी एट इट्स फाइनेस्ट, ये है इस घर का रोल्स रॉयस मास्टर बेडरूम। सबसे पहले sitting space है जिसका व्यू आपको मिलता है इसके पैटियो एरिया से। रूफ टू सीलिंग कर्टन्स हैं, बहुत ज़बरदस्त एक बड़ा ग्रैंड ये सिटिंग सेटअप है जो कि आपको इस बेडरूम के अंदर मिलता है। यानी बेडरूम के अंदर एक ड्राइंग रूम यहाँ पर बनाया गया है। बड़े ज़बरदस्त कंफर्टेबल सोफास आपके पास, सोफा चेयर्स, सेंटर टेबल्स और यहाँ पर इसका ड्रेसिंग भी मौजूद है। अब थोड़ा सा रिटर्न टर्न करें, मतलब रिटर्न नहीं टर्न करें, ये चेक करें भाई, सबसे जो ग्रैंड चीज़ है वो है ये स्पेस, यानी इसके ऊपर आपको डेढ़ हाइट मिलती है जो कि बेड को कवर करके बैठी हुई है और उसके साथ शैंडलियर है बहुत क्लास का जो कि इस बेड को कवर कर रहा है। बेड एक ग्रैंड साइज का है, बेडिंग क्लास है, उसके साथ फीचर्ड वॉल फ्लोरल है, आपके पास लैंप्स हैं, आपके पास यहाँ पर कंसोल है। और एक बड़ी खास चीज़ आपको दिखाता हूँ, ए जड़ा टेबल है ना, ये नॉर्मल सेंटर टेबल नहीं है भाई, ये टेम्पर्ड ग्लास है और इसके ऊपर वाला जो है ये कम्प्लीटली मूवेबल है, ये बड़ी क्लास चीज़ है। उसके साथ रग्स, आपके पास wooden flooring, roof to ceiling curtain जो कि आपको पूरे तरह से कवर करते हैं इस बेडरूम में। अब आप समझ रहे होंगे कि ये टूर ख़त्म होने वाला है, लेकिन नहीं, ये बेडरूम का जो मास्टर वॉशरूम है वो चेक करें भाई, डबल हाइटेड ही आपको इसका मास्टर वॉशरूम मिलता है, जिसमें अगेन रोल्स रॉयस सीलिंग आपको मिलती है, बड़े ज़बरदस्त तारे टमूने मिलते हैं और कंप्लीट लेंथ में ये बना हुआ है। इस साइड पे आपके सारा कपड़े पतलूने चेंज करने का सेटअप है, बहुत ज़बरदस्त एलईडी लाइटिंग और बड़े बड़े पल्ले ग्लास के लगे हुए हैं। उसके साथ आपके पास वैनिटी सेटअप है डुअल यहाँ पर, यानी मियाँ बीवी का अलग से सेटअप और सीलिंग चेक करें सिर्फ और सिर्फ। और भाई अपलिफ्टेड जकूजी जो कि एक स्पेसशिप स्टाइल है और उसके साथ ये शैंडलियर का, यानी मेरी बूथी देखें, उसके बाद ये शैंडलियर देखें कितना बड़ा है भाई, ओए होए होए होए, ये देखें भाई फुल टाइम क्रिस्टल वर्क, मैं ज़्यादा हाथ भी नहीं लगाना चाह रहा। इसमें जकूजी है जिसमें आपको आउटसाइड इन्वायरमेंट भी मिलता है और शॉवर सेटअप इसका यहाँ पर बना हुआ है। तो कितना नेक्स्ट लेवल ये सारा का सारा वॉशरूम है और कंप्लीट लेंथ में बना हुआ है। तो इनू तो ऐसी भूल ही गए हैं, इतना ज़बरदस्त, इतना हाइटेड और इसका अपना एसी भी यहाँ पर लगा हुआ है। तो ये बड़ी ख़ास चीज़ है। उसके साथ आगे आए भाई, इसमें आपको पैटियो स्पेस भी मिलती है जिसमें हैंगिंग गार्डन कॉन्सेप्ट दिया गया है। फायर प्लेस आपको दी गई है, यहाँ यहाँ पर आप बारबेक्यू सेटअप कर सकते हैं, आप ऊपर की तरफ सेटअप देख सकते हैं। ये कंप्लीट हर घर के अंदर ये रिक्वायरमेंट है DHA की कि आपने कुछ एरिया जो है वो ओपन छोड़ना है। तो आजकल के जो पैशियोज हैं वही जो कल टेरेसेज होते थे उसका कॉन्सेप्ट लेके आए हैं। ये सारा सेटअप आपको मैंने दिखा दिया। इधर से आप आगे आते हैं, किचनेट सेटअप है, आपको स्टोरेज सेटअप मिलता है और अगेन दो बड़े कमरे यहाँ पर मिलते हैं। इनका भी प्रॉपर थीम है, पर्पलिश वॉल्स। स्टडी का सिर्फ सेटअप चेक करें, यानी यहाँ आके अगर आप देखते हैं तो जो बंदा पढ़ रहा है उसके सामने प्रॉपर ग्रीनरी का इफेक्ट है, यानी उसके साथ भी एक ना थॉटफुल यहाँ पर प्ले किया गया और डबल ग्लेज्ड विंडोज़ दी गई हैं। उसके साथ मीडिया वॉल है, पर्पल वॉल्स हैं आपके पास, ये बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है। और उसके साथ जो लैंप्स हैं ये भी इतने महंगे और इतने आर्टिकुलेट यहाँ पर पड़े हुए हैं। बेड बड़ा ज़बरदस्त स्पेसशिप स्टाइल में, उसके साथ जो वॉल डिज़ाइन हैं वो बड़े नेक्स्ट लेवल हैं। इस साइड पे आप आते हैं तो वॉशरूम की हाइट का दरवाज़ा देखें, दस फुट का दरवाज़ा लगाया गया है। वैनिटी सेटअप आपको मिलता है जिसमें यहाँ पर बड़ा अच्छा डेकोर किया गया है शीशे का। इसके पीछे आपके पास वॉल हंग कमोड और यहाँ पर आपके पास शॉवर सेटअप है जिसको दोनों साइडों से अप्रोच आप कर सकते हैं। Last but not the least viewers, last कमरा आपको दिखाते हैं।
यह है इसका आखिरी कमरा, बड़े स्केल पर कमरा बनाया गया है। इसके साथ बहुत अच्छा प्ले किया गया है। इसकी फीचर्ड वॉल के अंदर आपके पास ट्रेवर्टाइन मार्बल इफेक्ट यहाँ पर दिया गया है प्लास्टर ऑफ पेरिस में। उसके साथ रूफ टू सीलिंग कर्टन्स हैं, बेड बड़ा ज़बरदस्त है। इसी साइड पे सेम टू सेम वही वॉल रिक्रिएट की गई है एज ड्रेसिंग सेटअप और उसके साथ आपको मिलता है इसका ये वॉशरूम। वॉशरूम की भी लाइट सारी ऑटोमेटेड है, सब कुछ मौजूद है। तो जल्दी से जाएं व्यूअर्स, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जिसमें हम पाकिस्तान के सबसे लग्जरियस और सबसे महंगे और सबसे कंफर्टेबल हाउसेज आपको दिखाते हैं। तो ऐसी मजीद वीडियोस देखने के लिए, कंस्ट्रक्शन करवाने के लिए आप हमसे राब्ता कर सकते हैं और इस तरह के जो डिज़ाइंस हैं उनको आप रिक्रिएट कर सकते हैं अपने नेक्स्ट ड्रीम हाउस के अंदर। तो ऐसी मजीद वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि मैक्सिमम लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके और उनका कुछ ना कुछ फ़ायदा हो सके और वो अपना नेक्स्ट ड्रीम हाउस हमसे बाय कर सकें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।